नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हाई क्यालोरी यानि अधिक उठ्जा से भरपूर बेबी को खाना देना एक मा के लिए स्वभाविक तौर पे संतुष्टी का विश्य होता है क्योंकि ये बच्चे के हेल्दी वेट केन में योगदान देता है इसी के साथ ही हाई कैलोरी से भरपूर ये खाना बेबी को दिन भर की activity के लिए energy provide करता है उनके अच्छे growth और development में ये योगदान देता है हाई कैलोरी यानि अधिक उठ्जा से भरपूर बेबी के लिये डायट में variety के options में सबसे पहला नाम आता है grains यानी अनाज का बहुत high calorie से ये भरपूर होते हैं specially whole grains जो होते हैं fiber से भरपूर होते हैं vitamins और minerals की इसमें बहुत सी variety होती है specially iron और calcium से ये भरपूर होते हैं friends वैसे तो grains की सभी variety बेबी की healthy growth और development के लिए अच्छे होती है लेकिन यहां हम आज बात करेंगे top 5 grains के बारे में जो high calorie से भरपूर है, vitamins, minerals से भरपूर है high होते हैं fiber में और बच्चे के weight gain में ये definitely योगदान देते हैं तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत और जानते हैं इन top 5 grains के बारे में किस age से शुरू करना है, किन variety form में आप दे सकते हैं कौन सा समय अच्छा रहता है बेबी को ये देने के लिए अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आए तो subscribe जरूर से कीजिए हमारे चैनल को ऐसे ही बेबी के healthy weight gain के लिए उनकी health के लिए आने वाले बहुत सारे healthy वीडियो के लिए keep watching high calorie से भरपूर healthy weight gain में सहायक whole grains में सबसे पहले हम बात करते हैं रागी यानि नचनी के बारे में बहुत ही healthy होता है ये बेबी के लिए आप इन्हें देना शुरू कर सकते हैं 6 महीने की उम्र से बेबी को रागी वैसे तो आप किसी भी समय दे सकते हैं लेकिन as a lunch और dinner देना बहुत ही healthy option है क्योंकि natural relaxant ये होता है बच्चे की अच्छी नीन में ये सहायक रहता है शुरुवाती 6 महीने से आप बेबी को रागी का दल्या बना के दे सकते हैं जहां एक तरफ रागी अपने आप में ही healthy weight gain के लिए अच्छा है वहीं इसमें गी add करने से ये weight gain में और भी जाला सहायक रहता है जब बेबी थोड़े बड़े हो solid food के लिए तयार हो जैसे 8-10 महीने के उमर में तो आप रागी की idli उसका रोसा बना के भी बेबी को दे सकते हैं और बड़े babies के लिए आप रागी की cookies बना के ले सकते हैं बच्चे के लिए food को ये और भी interesting बनाता है different variety लाता है रागी के और फायदों की यहां पर बात करें तो natural iron का ये source होता है एनीमिया यानि खून की कमी नहीं होने देता बच्चों में केल्शम से बरपूर होता है बच्चे की हड्यों की मजबूती और विकास में ये सहायक रहता है फाइबर से बरपूर होता है बच्चे को लंबे समय तक भरावा मैसूस कराता है पच्चने में ये बहुत ही आसान होता है साथ भी पाचर में भी सहायक रहता है Fat, Vitamins, Essential, Amino Acids और बहुत से Mineral से भरपूर बच्चे के लिए High Calorie Grain में Perfect Choice है दाले यानि Lentils 6 महीनी की उम्र से आप बेबी को देना शुरू कर सकते हैं बहुत से Varieties में आप बेबी को दाले दे सकते हैं मूम दाल, मसूर दाल, तूर दाल आपको 6-7 महीनी के उम्र में बेबी को देनी हैं मसूर दाल से आप शुरुवात कीजिए प्लेन दाल सूप से आपको 6 महीनी के उम्र से शुरुवात करना हैं एक एक करके आप Variety इंट्रोड्यूस कीजिए बचा जब कमफर्टेबल हो तो 7 महीनी के उम्र से आप उसे खिचडी की फॉर्म में दे सकते हैं 10 महीनी के बाद आप दाल में पालक एड़ करके भी दे सकते हैं बेबी जब सॉलिड फूट के साथ कमफर्टेबल होने लगे तो आप मूम दाल का चीला भी उन्हें दे सकते हैं लगभक 10 महीनी के उम्र से दाल आप बेबी को लंच और डिनर किसी भी समय दे सकते हैं बहुत ही अच्छा रहता है ये बेबीज के लिए बेबीज में दालों यानि लेंटिल्स के स्वासिल आपकी बात करें तो बहुत ही healthy option है ये बेबीज के लिए मिनरल से ये भरपूर होता है कैल्शम इसमें होता है बच्चों की हड्यों के विकास में उसकी मजबूती में सहायक होता है जिंक इसमें present होता है एक तरह का मिनरल है ये बच्चे की immunity को बढ़ाने में योगदान देता है आयरन का बहुत ही rich source है बच्चे में एनिमिया यानि खून की कमी बिल्कुल भी नहीं होने देता प्रोटीन, फैट और डायेटरी फाइवर से ये भरपूर होता है इसी के साथ ही दालों में folate present होता है यानि की folic acid बच्चे के दिमागी विकास के लिए ये बहुत ही जरूरी होता है specially पहले और दूसरे साल में बच्चे के brain के development के लिए सावो तनाज में यहाँ पर अगली बात करते हैं ओट्स की बहुत ही helpful रहता है ये बेबी के healthy weight gain के लिए एंटी आक्सिडेंट से भरपूर होता है उर्जा से भरपूर होता है बहुत से minerals की ये babies में पूर्ती करता है जैसे calcium हो गया, iron हो गया, potassium हो गया और magnesium बहुत से potion का ये source होता है तो बच्चे के healthy growth में ये योगदान देता है साथ ही digestion यानि पाचन को ease up करता है उसे आसान बनाता है oats आप देना शुरू कर सकते हैं बेबी को लगबग 6-7 महिने के बीच में plain oats porridge यानि oats की दल्या से आप शुरुआत कीजिए जैसे जैसे baby comfortable हो आप उसमें fruits एड़ कर सकते हैं high calorie fruits आप एड़ कर सकते हैं जैसे banana हो गया, mango यानि आम हो गया, puppy diet कर सकते हैं इसके अलावा apple brain food भी बहुत ही अच्छा रहता है बेबी को oats के साथ देने के लिए baby के healthy breakfast के लिए oats बहुत ही अच्छा option है आप अगर जाए तो बेबी को oats night में भी दे सकते हैं क्योंकि पचने में ये थोड़ा आसान रहता है बेबी के वजन को बढ़ाने के लिए और healthy varieties में यहाँ पर हम बात कर लेते हैं broken wheat यानि गेहों के दलिया के बारे में बहुत ही अच्छा रहता है बेबी के लिए especially बेबी की भूप को बढ़ाने में ये बहुत ही सहायक रहता है different different forms में इसे दिया जा सकता है बच्चे को plain दलिया के साथ आप शुरुआत कीजिए बच्चा जब comfortable हो तो आप इसमें vegetables add करके mixed vegetables दलिया भी बना सकते हैं यहाँ पर घी हम add कर रहे हैं तो बच्चे के वजन को बढ़ाने में ये और भी ज़ादा योगदान देता है बेबीज को दलिया आप देना शुरू कर सकते हैं साथ महीने की उम्र से प्लेन से आपको शुरुआत करनी है स्वास्तिल आपकी यहाँ पर बात करें तो बहुत ही healthy रहता है बेबीज के लिए बहुत से vitamins और minerals का ये source होता है specially phosphorus, magnesium और iron से ये फरपूर होता है बेबी के healthy weight gain के साथ उसके शारेरिक और मानसिक विकास में भी ये बहुत अधिक योगदान देता है जब गेहों से दलिया बनाया जाता है यानि गेहों को break करनी की जो process होती है वो कुछ इस तरह के substances और compound release करती है जो high होते हैं dietary fibers में और बहुत से अधिक पोशक तत्व में बेबी के लिए ये योगदान देते हैं अच्छे पाचन के लिए और उनके अच्छे metabolism के लिए बेबी को दलिया आप lunch या dinner किसी भी समय दे सकते हैं specially lunch के लिए ये अच्छा रहता है क्योंकि energy का power house है बच्चे को लंबे समय तक भरावा मैसूस कराता है nutrition का power house कही जाने वाले high calorie अनाज में अगली बात करते हैं barley यानी jaw की बहुत ही healthy option है ये बेबीज के weight gain के लिए लगबग 7 महिनी के उम्र से आप देना शुरू कर सकते हैं जब बेबी दूसरे अनाज की variety के साथ comfortable हो जाए तो आप बेबी को barley यानी jaw introduce कर सकते हैं दो different forms में इसे दिया जा सकता है आप jaw का दलिया बना सकते हैं jaw का पानी बेबी को दे सकते हैं पानी जो अगर आप दे रहे हैं वो आप morning time में दीजिए jaw का दलिया यानी barley porridge अगर आप बना रहे हैं तो तंच में देने के लिए अच्छा option है बारले के बेबी इसके स्वासिल आपकी यहां पर बात करें तो liver की मजबूती में ये सहायक होता है fungal infection से ये बचाव करता है दूसरे खाने से आने वाले iron के absorption में ये मददकार रहता है इसके अलावा ये fiber से भरपूर है पच्छनी में आसान होता है साथी पाचन में भी सहायक रहता है और स्वासिल आपकी यहां पर बात करें तो बच्चे की हड्डियों की मजबूती में सहायक रहता है फॉस्फोरस जैसे मिनरल से ये भरपूर होता है तो फ्रेंड्स आज हमने जानी टॉप 5 हाई कैलोरी हेल्दी वेट के इन ग्रेंज की वेराइटी बेबीज के लिए जो आप उन्हें देना शुरू कर सकते हैं लगबग 6 महीने से और दीरे दीरे बढ़तीवे उम्र के साथ आप और भी वेराइटी एड़ कर सकते हैं उमीद है आपको हमारा आज का वेडियो पसंद आया होगा यूस्फुल लगा होगा आपके बेबी के healthy weight gain के साथ healthy growth और development में ही ज़रूर से योगदान देगा लाइक कीजिए, share कीजिए, subscribe जरूर से कीजिए हमारे channel को ऐसे ही बेबी के healthy weight gain के लिए उनकी healthy growth के लिए आने वाले बहुत से videos के लिए बेल आइकन को आप दबा सकते हैं हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए थैंक यू फू वाचिंग एंड स्टेए पेट